दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel study zone पर। दोस्तों R S M S S B के तरफ से आप सभी के लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण सूचना निकल कर आ रही है Lab Assistant रिजल्ट 2022 को लेकर। दोस्तों, अगर आप सभी इंतज़ार कर रहे हैं कि rajasthan Lab Assistant की जो परिणामें हैं वो कब तक जारी होंगी और इसमें कितना समय लगेगा, तो उसको लेकर दोस्तों आप सभी के लिए rsmssb के अधिकारियों द्वारा अपडेट निकल कर आ रही है, क्योंकि अभी तक रिजल्ट में आप सभी को कितना और लंबा समय इंतज़ार करना पड़ेगा। अगर दोस्तों आप यह सोच रहे हैं कि एक या दो या तीन दिनों के अंदर rsmssb board जो है आप सभी की परिणामें जारी कर देगा, तो ये आप बिल्कुल ही गलत सोच रहे हैं, क्योंकि ऑफिसरों द्वारा यहाँ पर जो है डायरेक्टली कह लीजिए या इनडायरेक्टली यह अपडेट निकल कर आ रही है कि अभी तक जो rajasthan Lab Assistant की रिज़ल्ट है उसमें इतना विलंब क्यों हो रहा है और इसकी जो परिणामें हैं वो कब तक जारी होंगी। तो पूरी इन्फॉर्मेशन मैं आप सभी को बताने वाला हूं, क्योंकि R M R S M S S B में रिक्रूटमेंट बोर्ड के अंदर यहाँ पर जो है कॉल किया गया था और उसमें से क्या यहाँ पर सूचना निकल कर आ रही है वो भी मैं आप सभी को देने वाला हूँ। तो दोस्तों बने रहिएगा हमारे YouTube channel study zone के साथ। और दोस्तों एक इम्पॉर्टेंट चीज़ मैं आपको और बता दूँ, रिज़ल्ट निकलने के बाद आप सभी के डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कितने समय बाद होंगे उसके बारे में भी ये एक इम्पॉर्टेंट अपडेट है जो मैं आप सभी को देने वाला हूँ। तो जैसा कि दोस्तों यहाँ पर जो ऑफिसरों द्वारा ये अपडेट दी गई, इसमें अभी तक जो निकल कर जो सूचना आ रही है रिजल्ट को लेकर, जिसमें कि यहाँ पर जो है अधिकारियों द्वारा यह बताया गया है, ऑफिशियली कह लीजिए या अनऑफिशियली कह लीजिए, क्योंकि जो भी कॉल रिकॉर्डिंग है वो मैं आप सभी को प्रोवाइड नहीं कर सकता हूं। और अगर दोस्तों अगर वो आपको कॉल रिकॉर्डिंग सुननी है तो आप हमारे Telegram channel study zone slash S Z पर जुड़कर उस कॉल रिकॉर्डिंग को भी आप सुन सकते हैं। तो दोस्तों अधिकारियों द्वारा यह कहना है कि जो Lab Assistant की जो रिज़ल्ट है उसकी जो रिज़ल्ट है वो अभी तक पूरे तरह से तैयार नहीं है। उसमें कम से कम अभी उस रिज़ल्ट को पूरे तरह से प्रिपेयर होने में, उसे वेरिफिकेशन होने में कम से कम 10 से 12 दिन और लगेंगे। यहाँ पर दोस्तों विथ हॉलीडे छोड़कर, तो यानी कि दोस्तों जो आप सभी की रिज़ल्ट है उनके अनुसार एक डेट, मतलब अनएक्सपेक्टेड डेट बताई गई है कि 25 अगस्त, यानी कि दोस्तों सॉरी 25 सितंबर से पहले आप सभी की जो परिणामें हैं वो यहाँ पर नहीं जारी होने वाली है, क्योंकि जो आप सभी की परिणामें हैं वह यहाँ पर 25 सितंबर के बाद जारी होने की यहाँ पर संभावना नज़र आ रही है।
क्योंकि दोस्तों आर एम जो R S M S S B के जो कर्मचारी हैं उन्हें यहाँ पर जो है यहाँ पर कई वर्गियों पर अलग अलग उन्हें लगाया गया है, क्योंकि कई सारे बजट के अंदर ये घोषणा की गई थी सरकार द्वारा कि जिसमें कि 2022 के अंदर यहाँ पर जो है, यहाँ पर जो है अगस्त और सितंबर के बीच में कई सारी भर्तियों की नोटिफिकेशन जारी कर दी जाएंगी। पर दोस्तों अगस्त का माह भी निकल गया, पर अभी तक उन भर्तियों की नोटिफिकेशन नहीं जारी हुई हैं, जिसको लेकर लगातार यहाँ पर जो है R S M S S B board पर यहाँ पर उम्मीदवारों द्वारा प्रदर्शन किया जा रहा है अपनी मांगों को लेकर, जिसके लिए यहाँ पर जो है बोर्ड है वो अलग-अलग यहाँ पर पार्टिकुलर काम कर रही है, जिसको लेकर आप सभी की रिजल्ट में विलम्ब हो रही है। पर उनके तरफ से एक श्योरली शॉर्ट डेट बताया गया है कि इसी माह के अंत तक जो आप सभी की परिणामें जारी हो जाएंगी और अगले माह तक जो है कोशिश किया जा सकता है कि जो आप सभी की जो डॉक्यूमेंट है उसे भी यहाँ पर वेरिफिकेशन कर लिया जाए। तो दोस्तों यह एक सबसे महत्वपूर्ण सूचना निकल कर आ रही थी जो हमारे चैनल के माध्यम से आप तक प्रोवाइड किया गया। जो भी इन्फॉर्मेशन इसके रिगार्डिंग निकल कर आएगी वो आप तक जरूर शेयर किया जाएगा और जो भी अपडेट मिलेगी Lab Assistant को लेकर वो आप तक जरूर शेयर किया जाएगा। तो फिर मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद।